सर्वसमिका बेटा क्या है? ए धन बी धन सी, तीन पद है। तीन पद पर अगर वर्ग लिखा हो तो ये बराबर होता है ए वर्ग धन बी वर्ग धन सी वर्ग धन दो ए बी धन दो बी सी धन दो सी ए। जरा इसको समझने की कोशिश करो। ये पहला पद ए है, दूसरा पद बी है, तीसरा पद सी है। तो जो इसका मान आता है, पहले पद का वर्ग धन दूसरे पद का वर्ग धन तीसरे पद का वर्ग हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? धन दो गुणे पहला पद गुणे दूसरा पद, लिखा कि नहीं लिखा? देखो टू ए बी धन, फिर लिखा धन दो गुणे दूसरा पद गुणे तीसरा पद, मतलब बी गुणे सी, और फिर लिखा धन दो सी ए, मतलब दो गुणे तीसरा पद गुणे पहला पद, ऐसा लिखा है ना। तो अगर हम यहां पहला पद धन दूसरा पद धन तीसरा पद लिखें और इसका वर्ग करें तो क्या होगा? पहले पद का वर्ग धन दूसरे पद का वर्ग धन तीसरे पद का वर्ग होगा, और धन दो गुणे पहला पद गुणे दूसरा पद धन दो गुणे दूसरा पद दो गुणे दूसरा पद गुणे तीसरा पद धन दो गुणे तीसरा पद गुणे पहला पद। इसी सर्वसमिका पर आधारित एक्सरसाइज अभ्यास फोर सी है, जिसका पहला क्वेश्चन, पहले का पहला पार्ट दे रखा है A plus two B plus three C का होल वर्ग का मान बताओ। अब यहां पहला पद ए हो गया, दूसरा पद दो बी और तीसरा पद तीन सी हो गया, हुआ कि नहीं हुआ? अब इसको जब उस सर्वसमिका पर अप्लाई करेंगे तो क्या होगा? पहले पद का वर्ग धन दूसरे पद का वर्ग धन तीसरे पद का वर्ग धन दो गुणे पहला पद, पहला पद मतलब ए गुणे दूसरा पद मतलब दो बी धन दो गुणे दूसरा पद मतलब टू बी, तीसरा पद मतलब थ्री सी धन दो गुणे तीसरा पद मतलब थ्री सी गुणे पहला पद ए। ऐसा हुआ कि नहीं हुआ? अब ये हो गया ए पर वर्ग धन दो दूना चार बी पर वर्ग धन तीन त्रिका नौ सी पर वर्ग हुआ। अब यहां पे गुणा करो, दो दूना चार हो गया ए और बी, ए बी हो गया, धन दो दूना चार और चार तिया बारह बी सी हो गया, और फिर देखो यहां दो तिया छह, छह सी ए हो गया। ये हो गया आपका आंसर। इसी तरह से जो दूसरा क्वेश्चन इसका पार्ट है, two P minus Q minus three R, तीन आर का स्क्वायर, ऐसा लिखा। अब यहां पहला पद क्या है टू पी, दूसरा पद क्या है क्यू और तीसरा पद क्या है तीन आर। तो बेटा हम लोग क्या करेंगे, पहले पद का वर्ग लिखेंगे धन दूसरा। अब दूसरा देखो यहां सब धन था तो यहां ऋण आ गया, तो इसमें थोड़ी सी चालाकी आप करिएगा, इसको ऐसे लिख लीजिएगा वर्ग। पहला पद तो धनात्मक है, कोई दिक्कत नहीं, दूसरा पद में ऋण आ गया है तो यहां लगाइए प्लस और कोष्टक में लिख दीजिए माइनस क्यू, क्योंकि धन गुणे ऋण ऋण होता है, तो यहां धन आ गया और दूसरे पद के रूप में ऋण दिखने लगा। फिर यहां भी माइनस है, यहां लगाइए प्लस और यहां ब्रैकेट में लिख लीजिए थ्री आर। अब देखो प्लस इंटू माइनस कितना हुआ, minus, plus into minus minus हुआ, तो सूत्र के अनुसार यहां प्लस मिल गया और तीसरे पद के जगह माइनस थ्री आर मिल गया। तो यहां जब दूसरा पद लिखेंगे बेटा तो माइनस क्यू का वर्ग होगा, होगा, और तीसरे पद के जगह लिखेंगे तो माइनस थ्री आर का वर्ग होगा। हुआ। सूत्र क्या कहता है अभी, दो गुणे पहला पद, पहला पद क्या है बेटा टू पी, और दूसरा पद क्या है माइनस क्यू, यहां देखो माइनस क्यू, यहां लिखोगे माइनस क्यू प्लस दो गुणे दूसरा पद मतलब माइनस क्यू और गुणे तीसरा पद, तीसरा पद मतलब माइनस थ्री आर, ऐसा हुआ, प्लस दो गुणे तीसरा पद गुणे पहला पद, तो दो गुणे तीसरा पद कितना है माइनस थ्री आर और पहला पद कितना है टू पी, कर दिया। अब देखो जब ये ब्रैकेट खोलेंगे तो दोनों पे दो पर दो का वर्ग है, तो जब ये ब्रैकेट खोलेंगे तो ये वर्ग दो पर भी आएगा पी पर भी आएगा। जब दो का वर्ग करेंगे तो क्या मिलेगा चार, पी का वर्ग करेंगे तो पी वर्ग।
प्लस है, प्लस लिखेंगे, माइनस का वर्ग हमेशा धनात्मक होता है। माइनस का वर्ग मतलब माइनस गुणे माइनस, ऋण गुणे ऋण, ऋण गुणे ऋण हमेशा धन होता है। और क्यू का वर्ग क्या होगा? क्यू वर्ग। फिर लिखेंगे धन, फिर यहाँ माइनस का वर्ग लिखा, धन हो गया। तीन का वर्ग कितना हो गया? नौ। आर का वर्ग कितना हो गया? आर वर्ग। यहाँ पर आओ, ये धन है, ये भी धन है और ये ऋण है। तो धन गुणे धन धन, और धन का गुणा ऋण में करोगे तो ऋण। दो दूना पी क्यू हुआ कि नहीं हुआ? दो दूना चार, पी और क्यू ऐसे लिख लिया गया। अब देखो यहाँ ये चिन्ह धन है, धन गुणे ऋण ऋण, और ऋण गुणे ऋण धन, तो यहाँ चिन्ह आएगा धन। दो, यहाँ तो कुछ है नहीं, यहाँ तीन है, दो तिया छह, क्यू यहाँ आर यहाँ, लिख दो क्यू आर लिख दिया। अब देखो यहाँ धन है, यहाँ ऋण, धन गुणे ऋण कितना होता है? ऋण। दो तिया और छह दूना बारह, आर है पी है, इसके जगह पे लिख दो आर पी। बेटा ये हो गया। इसका तीसरा पार्ट है minus three x plus two y plus Z का होल स्क्वायर, ऐसा लिखा गया। तो यहाँ पहले पद के बगल में माइनस साइन है, तो पहले पद में माइनस ले लिया जाएगा। अब क्या करोगे, पहला पद माइनस थ्री एक्स, दूसरा पद दो वाई, तीसरा पद जेड हो गया। तो हम यही सर्वसमिका लगाएँगे, सर्वसमिका लगाएँगे तो पहले पद का वर्ग मतलब माइनस थ्री एक्स का वर्ग लिखोगे, धन दूसरे पद का वर्ग मतलब टू वाई का वर्ग, धन तीसरे पद का वर्ग मतलब जेड का वर्ग हुआ। सूत्र क्या कहता है अभी, दो गुणे पहला पद, पहला पद मतलब माइनस थ्री एक्स, दूसरा पद मतलब, दूसरा पद मतलब हो गया दो वाई हुआ, प्लस दो गुणे दूसरा पद, दूसरा पद है दो वाई और तीसरा पद क्या है जेड, फिर धन दो गुणे तीसरा पद गुणे पहला पद, तो पहला पद माइनस थ्री एक्स है, ऐसा लिख लिए। अब देखो पुनः इस माइनस का वर्ग प्लस होगा, तीन का वर्ग नौ होगा और एक्स का वर्ग कितना लिखोगे, एक्स वर्ग लिख दिया। धन है धन लिखा, दो का वर्ग चार, वाई का वर्ग वाई वर्ग, धन जेड का वर्ग मतलब जेड वर्ग। अब आ जाओ, ये चिन्ह धन है, ये चिन्ह ऋण है, धन गुणे ऋण ऋण, तो धन गुणे ऋण हमने क्या लिख दिया, ऋण। दो तिया और छह दूना बारह, बगल में क्या मिला? एक्स और वाई। आते हैं आगे, यहाँ है धन, ए बी धन, ए बी धन, धन गुणे धन गुणे धन क्या होगा? धन ही होगा। अंकों का गुणा करो, दो दूना चार, वाई का गुणा जेड में करोगे कितना होगा? वाई जेड। अब यहाँ देखो धन गुणे धन गुणे ऋण, धन गुणे धन धन, और धन का गुणा पुनः ऋण में करोगे तो ऋण, दो का गुणा तीन में करोगे छह, जेड का गुणा एक्स में करोगे तो कितना हो गया? ये आपका हो गया आंसर। इसका चौथा पार्ट है two x minus three y plus four का दो घात। अगला पार्ट क्या है? Three x two x minus three y plus four पर होल घात दो है, ठीक है। अब यहां पहला पद तो ठीक है दो एक्स, लेकिन दूसरा पद में माइनस है तो इसको प्लस माइनस तीन वाई लिख लिया और प्लस फोर, और इस पे क्या कर दिया? होल वर्ग कर दिया। अब पहला पद दो एक्स, दूसरा पद ऋण तीन वाई और तीसरा पद चार हो गया। फिर फार्मूला लगाओ फटाफट, पहला पद का वर्ग धन दूसरा पद का वर्ग तो ऋण तीन वाई का वर्ग हो गया, धन तीसरा पद का वर्ग हुआ कि नहीं हुआ, धन दो गुणे पहला पद, पहला पद दो एक्स और दूसरा पद ऋण तीन वाई, धन दो गुणे तीसरा पद ऋण तीन वाई गुणे चार, धन दो गुणे तीसरा पद गुणे पहला पद। ये लग गया ये वाली सर्वसमिका। अब देखो यहां क्या करोगे, दो का वर्ग चार, एक्स का वर्ग एक्स वर्ग हुआ, ऋण का वर्ग धन, तीन का वर्ग नौ, वाई का वर्ग वाई वर्ग हो गया, धन चार चौक सोलह। यहां देखो धन गुणे धन गुणे ऋण, दो धन आया एक ऋण आया, ऋण होगा दो दूना चार तिया बारह एक्स वाई होगा, होगा कि नहीं होगा। यहां गुणो देखो धन गुणे ऋण गुणे धन, तो क्या मिला, क्या मिला, धन ही धन गुणे ऋण ऋण और ऋण गुणे धन ऋण, तो दो तिया छह, दो तिया छह और छह चौक चौबीस, क्या मिला, वाई मिला। अब देखो यहां सारे अंक धन है तो दो चौक आठ दूना सोलह, क्या मिला, एक्स। यही हो गया आपका आंसर। तो देखो जो इसका फिफ्थ पार्ट है वो है m plus three n minus four p. अब देखो यहां यहां फिर माइनस आ गया, तो अगर हमें प्लस करना है तो क्या करना पड़ेगा, यहां पर m प्लस थ्री एन, और यहां अगर प्लस बनाना है तो प्लस बना के माइनस को किसके साथ रखना पड़ेगा, प्लस बना के माइनस को किसके साथ रखना पड़ेगा? फोर पी के साथ रखना पड़ेगा। तो ये हो गया माइनस फोर पी और इस पर हो गया वर्ग। अब पहला पद हो गया m, दूसरा पद थ्री एन और तीसरा पद minus four n, four p. तो अब हम इसका वैल्यू निकालेंगे तो पहले पद का क्या लिखेंगे? वर्ग। दूसरे पद का क्या लिखेंगे? वर्ग। तीसरे पद का क्या लिखेंगे? वर्ग। फिर प्लस दो गुणे पहला पद गुणे दूसरा पद धन दो गुणे दूसरा पद गुणे तीसरा पद धन दो गुणे तीसरा पद गुणे पहला पद। अब इस m का वर्ग करोगे तो कितना हो गया? M वर्ग, तीन का वर्ग हो गया नौ और n का वर्ग हो गया n वर्ग प्लस माइनस का वर्ग प्लस हो गया चार का वर्ग सोलह, p का वर्ग हो गया p वर्ग। यहाँ गुणा करो बेटा, सारे चिन्ह धन है तो दो तिया छह एम एन, धन गुणे ऋण क्या होगा? ऋण, दो तिया छह और छह चौक चौबीस एन पी, धन गुणे ऋण होगा ऋण, दो चौक आठ पी एम हो गया। हुआ कि नहीं हुआ? इसी तरह से इसका सिक्स पार्ट है, सिक्स पार्ट में लिखा है सेवन धन four A minus three B, तो इसको क्या लिखा जा सकता है? पुनः यहां माइनस आ गया तो लिख लो seven plus four A plus इस माइनस को ब्रैकेट के अंदर में ले जाकर के क्या बना दो, ये चिन्ह प्लस बना दो और इसका क्या हो गया? होल स्क्वायर। अब पहला पद क्या है बेटा यहाँ पे? सात का वर्ग, दूसरा पद क्या है? चार ए का वर्ग, तीसरा पद क्या है? माइनस तीन बी का वर्ग, धन दो गुणे पहला पद गुणे धन दो गुणे दूसरा पद गुणे तीसरा पद धन दो गुणे तीसरा पद गुणे पहला पद। अब देखो सात का वर्ग हुआ उनचास, चार का वर्ग हुआ सोलह ए वर्ग, धन ऋण का वर्ग धन हो गया, नौ का वर्ग तीन का वर्ग नौ हो गया, बी का वर्ग बी वर्ग हो गया। अब ये कितना हो गया? सात चौक अट्ठाईस दूना छप्पन ए, यहां देखो प्लस इंटू माइनस माइनस, चार दूना आठ त्रिक चौबीस ए बी, प्लस इंटू माइनस माइनस दो तिया छह सते बयालीस बी हो गया। अब इसका सातवां पार्ट देख लो, टू एक्स माइनस नौ प्लस फाइव वाई का होल वर्ग। अब यहां पर देखो ये है टू एक्स, ये है माइनस, यहां पे प्लस होना चाहिए था, तो इसको हम लोग क्या बना लेते हैं, प्लस। तो प्लस बनाने के लिए ब्रैकेट में माइनस ले जाना पड़ेगा, minus nine plus five Y का ये क्या हो गया, होल वर्ग हुआ कि नहीं हुआ। अब पहला पद क्या होगा बेटा, दो एक्स का वर्ग होगा, दूसरा पद क्या हुआ, माइनस नाइन का वर्ग हुआ, तीसरा पद क्या हुआ, पांच वाई का वर्ग हुआ, हुआ कि नहीं हुआ। फिर धन दो गुणे पहला पद माने दो एक्स, दूसरा पद ऋण नौ, धन दो गुणे दूसरा पद ऋण नौ, तीसरा पद पांच वाई हो गया, धन दो गुणे पांच वाई गुणे दो एक्स। अब यहां देखो दो का वर्ग कितना बनेगा, चार, एक्स का वर्ग कितना बनेगा, एक्स वर्ग, धन ऋण का वर्ग होगा धन, और नौ का वर्ग होगा कितना, इक्यासी, धन पांच का वर्ग होगा पच्चीस, वाई का वर्ग होगा वाई वर्ग। देखो यहां धन है यहां ऋण है, धन गुणे ऋण ऋण, दो दूना चार और चार नवा छत्तीस, कितना हुआ एक्स। फिर देखो यहां धन है यहां ऋण हुआ ऋण, दो नवा अठारह, अठारह पच्चे नब्बे, एक्स है यहां वाई, तो हो गया एक्स वाई। अब देखो यहां सारे चिन्ह धन है तो धन ही मिलेगा, दो पंजे दस और दस दूना बीस, ये हो गया वाई इंटू एक्स, ये हो गया आंसर।